दोस्तों, competition academy के यूट्यूब पोर्टल पे आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप जान रहे हैं कि 27 अगस्त 2024 को UGC NET का री एग्ज़ाम हुआ और इस री एग्ज़ाम में आप देखेंगे आयोग के तरफ से सात से आठ प्रश्न गलत हुए हैं। सात से आठ प्रश्न जो गलत हुए हैं, इसमें लोगों को बताया भी गया था कल कि इन प्रश्नों में आप आपत्ति लगा सकते हैं, क्लेम कर सकते हैं। वह प्रश्न कौन-कौन से हैं, आइए उसकी चर्चा करते हैं। लेकिन वैसे अगर माइन्यूट तरीके से देखा जाए तो सात आठ, सात से आठ ही प्रश्न नहीं बल्कि और भी प्रश्न गलत हैं। लेकिन खैर वहाँ पर क्लेम करने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वह टाइपिंग मिस्टेक भी कह सकते हैं। हाँ, अगर वह प्रश्न कुछ इस तरीके से आए होते कि इनमें से सही कौन सा है तो मान लिया जाता कि हाँ वहाँ पर क्लेम किया जा सकता है। लेकिन सिर्फ यह दिया था कि क्रम से लगाना है, कौन से प्रश्न है, अभी उसकी चर्चा हम लोग करेंगे, तो वहाँ पर उस प्रश्न को गलत नहीं ठहराया जा सकता है। प्रश्न कौन-कौन से हैं, आइए एक एक करके हम लोग देखते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा आप लोग, ताकि इससे ये हो कि जो भी क्लेम करना चाहें वो क्लेम कर सकते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि गोदान में आए प्रसंगों को पहले से बाद के क्रम में व्यवस्थित कीजिए। ये फर्स्ट मीटिंग का है, फर्स्ट शिफ्ट का है। फर्स्ट शिफ्ट में जो तीन प्रश्न हैं वो कौन-कौन से हैं, वैसे पांच प्रश्न हैं, लेकिन तीन प्रश्न पर क्लेम किया जा सकता है, जो दो प्रश्न हैं उन पर क्लेम नहीं किया जा सकता है। इसलिए नहीं किया जा सकता है क्योंकि वहां पर क्रम से पूछा गया था। मैंने कल यह वीडियो अपलोड भी किया था, लेकिन आज दोनों शिफ्ट का पेपर है, दोनों शिफ्ट के पेपर से मैं बता रहा हूँ। गोदान में आए प्रसंग जो हैं, यहाँ पर जो आयोग ने उत्तर दिया है वह उत्तर दिया है सी होगा। आयोग ने जो उत्तर दिया वह बताया कि सी होगा, यानी पहले बी होगा, फिर ई होगा, डी होगा, ई, ए होगा, सी होगा। हाँ, बी सही है, भोला का होरी को गाय देना, ये सही है। उसके बाद इन्होंने कहा कि राय साहब के यहाँ धनुष यज्ञ, फिर कहा दमड़ी बसोड़ का प्रसंग। तो यहाँ पर होना चाहिए बी होगा, इसके बाद में डी होगा, डी के बाद में ई होगा, फिर ए और सी होगा। तो ये होना चाहिए। गोदान के अध्याय चार में आप साक्ष्य के रूप में अध्याय चार गोदान का जो है उसे आप प्रस्तुत कर सकते हैं, क्योंकि अध्याय चार जब आप पढ़ेंगे, गोदान का अध्याय चार अगर आप लोगों के पास किताब है, जिनके पास भी है, तो आप अध्याय चार पढ़ सकते हैं। अध्याय चार में ये बताया जाता है कि भिनसार हो गया था, यानी सुबह होने को थी। गोबर को जगाने के लिए होरी देखता है, जाता है, लेकिन तब तक पता चला, सोचता है, कहता अरे यहाँ तो गोबर है ही नहीं, अंधेरे ही चला गया क्या? और ये अंधेरे चले जाने की ही बात हो रही होती है, यानी वो जाता है गाय लाने के लिए, तब तक वहाँ पर दमड़ी बसोड़ जो होता है वह आ जाता है। दमड़ी बसोड़ बांस लेने के लिए, बांस खरीदने के लिए आता है। तो यहाँ पर यह प्रसंग होगा दमड़ी बसोड़ का, और उसके बाद में राय साहब के यहाँ तब धनुष यज्ञ की बात होगी। तो ये अध्याय चार को आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर इस प्रश्न में आप कर सकते हैं, मैंने साक्ष्य भी आपको बताया कि कहाँ से आप ले सकते हैं, अध्याय भी मैंने बता दिया है। इसके बाद में फर्स्ट शिफ्ट में ही आधे अधूरे जो नाटक है, आधे अधूरे नाटक जो दिया गया है, यहाँ पर भी उत्तर दिया गया है आधे अधूरे में आयोग के तरफ से कि बी सी ई होगा, यानी उन्होंने ए को गलत माना, बिल्कुल ए गलत है, क्योंकि बड़ी लड़की की भूमिका अनुराधा कपूर ने निभाई, अनुराधा कपूर, और छोटी लड़की की भूमिका ऋचा व्यास ने निभाई, ऋचा व्यास। तो ये दोनों गलत है। लेकिन जो इन्होंने सही माना कि बी सही है, सी सही है, ई सही है, बी और सी तो सही है लेकिन ई गलत है। ई गलत क्यों है? क्योंकि इसका मंचन फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ, यह गलत है। आधे अधूरे किताब अगर आपके पास है तो वहाँ पर भूमिका के बहाने जो दिया गया है, भूमिका के बहाने, भूमिका के बहाने की प्रारंभ की तीन लाइनों को आप पढ़ लीजिए, तीन से चार लाइनों को, और वहाँ पर चार लाइन पढ़ेंगे क्लियर हो जाएगा। कहा गया कि आधे अधूरे नाटक जो है वो 19 जनवरी, 26 जनवरी, 26 जनवरी और 2 फरवरी को तीन अंकों में धर्मयुग पत्रिका में प्रकाशित हुआ, जबकि यह नाटक 2 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को दिल्ली की नाट्य संस्था दिशांतर ने इसे ओम शिवपुरी के निर्देशन में अभिमंचित किया है। तो यहाँ पर इसका जो मंचन हुआ है वो दो फरवरी, दो मार्च को हुआ है, 2 मार्च को अभिमंचन हुआ है। और किसके निर्देशन में हुआ है? श्री ओम शिवपुरी के निर्देशन में हुआ है। किसके द्वारा किया गया? तो दिशांतर नाट्य संस्था द्वारा किया गया। तो यहाँ पर जो फरवरी इन्होंने दिया यह गलत है। तो इस तरीके से आप इसका भी कर सकते हैं। दिनकर का गीत नाट्य उर्वशी में निम्नलिखित विशेषताएं दृष्टिगत होती हैं। प्रश्न संख्या 113 जो दिया गया, 113 में भी आयोग ने जो उत्तर माना है वो उत्तर माना है कि बी डी ई सही होगा। ठीक है, बी सही है।
ई सही है, लेकिन डी गलत है, क्योंकि उर्वशी अपने नवजात शिशु की देखभाल स्वयं करती है, गलत है। अब इसका साक्ष्य आपको कहाँ मिलेगा? इसका साक्ष्य उर्वशी के अंक चार में देखें। अगर आपके पास है तो आप देख सकते हैं, उर्वशी के अंक चार में उर्वशी अपने, अपना जो शिशु है वो किसे दे देती है? सुकन्या के पास छोड़ देती है और सुकन्या उसकी देखभाल करती है, ना कि उर्वशी। तो यहाँ पर हो जाएगा सुकन्या, यहाँ पर हो जाएगा सुकन्या। तो इस तरीके से आप यहाँ पर भी आपत्ति कर सकते हैं। इसी फ़र्स्ट मीटिंग वाले पेपर में भी, फ़र्स्ट शिफ्ट के पेपर में आप देखेंगे कई लोगों ने यह बताया कि सर फ़र्स्ट शिफ्ट में प्रेमचंद घर में, प्रेमचंद घर में जो रचना है उसका प्रश्न गलत है, वो गलत नहीं है। क्यों गलत नहीं है? क्योंकि उसमें पूछा है क्रम से सही कौन सा होगा, क्रम से पूछा है। अगर यह दिया गया होता कि उसमें से सही कथन कौन कौन से हैं तो, तो तब तो आप क्लेम कर सकते थे, क्योंकि उनकी जो पहली कहानी है किस पत्रिका में छपी, अगर ऐसा पूछा गया होता तो गलत हो जाता। लेकिन वहाँ पहली कहानी मोटे राम शास्त्री और लखनऊ में उन्हें राय साहबी और इसके अलावा शिवरानी देवी का जेल में जाना, तो ये सारी चीज़ जो दी गई है वो क्रम से दी गई है। क्योंकि अध्याय 36 में आप देखेंगे उनके पत्रिका के बारे में है, अध्याय 41 में मोटे राम शास्त्री के बारे में है, अध्याय बावन में आप देखेंगे राय साहबी की बात है, अट्ठावन में देखेंगे जेल की, तो ये क्रम से ही दिया गया है, तो इस प्रश्न पर क्लेम नहीं किया जा सकता है, इसको गलत ना माने। गलत तब कहा जाता अगर ये दिया जाता कि इसमें से सही कथन कौन सा है। जब सही कथन की बात होती तो वहाँ पर आप इसको कह देते कि हाँ यह गलत है, तो उस पर आपका क्लेम सही माना जाता, लेकिन यहाँ पर सही नहीं माना जाएगा, इसे ध्यान रखिएगा। क्योंकि उन्होंने कहा मेरी पहली कहानी साहस निकली थी और चाँद चाँद पत्रिका में, तो वहाँ चाँद की बात जो कही गई, तो चाँद या माधुरी या इसकी बात हम लोग नहीं कर रहे हैं। वहाँ पर क्रम से जो बात हो रही, पहली कहानी की जो बात हुई, इस तरीके से देखें तो क्रम से सही है, उसको गलत ना माने। फ़र्स्ट शिफ्ट में ही शायद किसी ने कहा मैला आंचल के बारे में कि मैला आंचल गलत है, मैला आंचल भी गलत नहीं है, वह भी जो प्रश्न दिया गया था वह भी सही है। शायद किसी ने मुझे भेजा था तो वह भी गलत नहीं है। एक बार पुनः आप देखें, शायद देखने में किसी को गलत लगा हो, लेकिन वहाँ पर गलत नहीं, वहाँ पर जो अध्याय दिया गया है वो अध्याय सड़सठ दिया गया है, वो सही है, क्योंकि पहले खंड में, पहले खंड में चौवालीस, दूसरे खंड में तेईस, टोटल सड़सठ है, वो सही है। अब इसको कुछ लोग ये कह रहे हैं सर इसको खंड कह दिया गया, जबकि खंड तो दो ही हैं। भाई देखिए, इतना कोई बहुत बड़ी बात नहीं कि खंड दिया गया है उसको अध्याय होना चाहिए, इतना कोई मायने नहीं रखता है, इसलिए ऐसे प्रश्न पर क्लेम बिल्कुल भी ना करें। वहाँ खंड कह, कह दिया गया, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो सही है। तो यहाँ पर आपका उत्तर, तो यहाँ पर जो तीन प्रश्न हैं ये तीन पूर्णतः गलत हैं। अब आ जाते हैं सेकंड शिफ्ट में। सेकंड शिफ्ट में प्रश्न संख्या तिहत्तर देखें, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कविता क्या है, सरस्वती पत्रिका में किस वर्ष प्रकाशित हुआ था, 1909 में। आयोग ने 1908 माना है, गलत है, क्योंकि इन्हीं का अगर फर्स्ट शिफ्ट का देखें तो फर्स्ट शिफ्ट में उन्होंने स्वयं ये चीज़ कहा है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो लेख है कविता क्या है वो 1909 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ था। तो इसलिए फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट को ही मिलाकर अगर देखें तो भी आप उस प्रश्न को ही साक्ष्य के रूप में दे सकते हैं। तो इस तरीके से चार प्रश्न हो गए। दुल्हन अंगिया काहे न धोवाई, यहाँ पर उन्होंने जो आयोग ने उत्तर माना है वो शरीर माना है, जबकि होना चाहिए आत्मा। तो यहाँ पर भी आप साक्ष्य दे सकते हैं। छह प्रश्न हो गया। जयशंकर प्रसाद की जो रचना है यहाँ पर भी आप साक्ष्य दे सकते हैं। यहाँ पर भी जयशंकर प्रसाद की जो रचना से दिया गया है ये भी यहाँ पर गलत है। प्रश्न संख्या छियासी में जो दिया गया, क्योंकि महाराणा का महत्व तो आप देखेंगे 1914 में है, चित्राधार 1918 में है, 1918 में है, झरना भी आप देखेंगे 1918 में है, आंसू आप देखेंगे 1925 में है, लहर आप देखेंगे 1933 में है, 1933 में है। तो यहाँ पर पहले ई दिया गया महाराणा का महत्व, फिर डी दिया गया चित्राधार, फिर दिया गया है आंसू, तो इसलिए गलत है, आंसू 25 में है। फिर बी दिया गया है जो कि 33 में है, फिर सी दिया गया है झरना जो कि 1918 में है। तो इस प्रश्न पर भी आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये छह प्रश्न हो गए। सातवां प्रश्न आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर आयोग ने इसे तो खुद हटा दिया है, इसे खुद ड्रॉप कर दिया है, ये ड्रॉप क्वेश्चन है क्योंकि इन्होंने कॉपी पेस्ट किया है और शायद इसको हटाना भूल गए और प्रकाशन वर्ष के अनुसार दे दिया गया, तो इसीलिए इस प्रश्न को ड्रॉप कर दिया गया। सात ये हो गया। बाकी दो प्रश्न जो मैंने बताया कि लोग बता रहे हैं गलत हैं, तो उस पर क्लेम नहीं कर सकते हैं। आंशिक रूप से अगर कहें तो टाइपिंग मिस्टेक है आंशिक रूप से। तो इस तरीके से लगभग आठ नौ प्रश्न हो रहे हैं। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात एक सोचने वाली है कि आयोग को ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर ऐसा कर रहा है आयोग तो वहाँ पर लोगों के साथ बहुत गलत हो रहा है। गलत ये हो रहा है कि परीक्षा की तैयारी की जाए, ठीक है, वहाँ भी पैसे लग रहे हैं, फॉर्म भरा जाए, वहाँ भी शुल्क लग रहा है, परीक्षा देने जाए, वहाँ भी जाने आने का खर्च लग रहा है, और इसके बाद आयोग स्वयं गलत करे, चाहे वो गलती से हो या जानबूझकर गलत किया जाए आठ दस प्रश्न, और आयोग को ये हम बताएं कि हाँ आपने यह प्रश्न गलत किया है और उस बताने के लिए भी मुझे ही चार्ज देना पड़े, ये गलत हो रहा है। भाई गलती आयोग करे, गलती आयोग की है, और अगर उस गलती को हम कहें कि हाँ आपने गलत किया है, आयोग की गलती है, और उसे बताने के लिए मुझे ही चार्ज देना पड़े, तो ये तो बहुत बड़ा गलत है। इसलिए इसमें सुधार होना चाहिए। इसके लिए एक मुहिम चलाना बहुत ही ज़रूरी है। सभी लोगों को एक साथ आकर और इस पर मुहिम चलाना चाहिए कि प्रश्नों की आपत्ति के लिए जो प्रश्न लिए जा रहे हैं ये गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि जो स्पष्ट रूप में गलत हैं, अगर गलती आयोग की है और उस पर कैंडिडेट द्वारा आपत्ति लगाई जा रही है तो उस पर पैसे या कोई चार्ज नहीं रखना चाहिए, उसको निःशुल्क रखना चाहिए, क्योंकि गलती स्वयं आयोग की है। मेरे इस बात से कितने लोग सहमत हैं, जरूर अपनी प्रतिक्रिया आप लोग व्यक्त कीजिएगा, ताकि आगे आने वाली परीक्षा के लिए कुछ मुहिम चलाया जा सके, जिससे आयोग के तरफ से जो गलतियां हो रही हैं उसके लिए उसकी भरपाई जो अभ्यर्थियों को भरना पड़ रहा है उससे उनको निजात दिलाया जा सके। तो ज़रूर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त कीजिएगा। वैसे यह चीज़ गलत है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और अपनी प्रतिक्रिया आप लोग ज़रूर व्यक्त कीजिएगा।